नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। अगर आप भी स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग करते हैं तो आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हैं। व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। aster dm healthcare 19% तक चढ़ा शेयर, हिट किया बावन वीक का हाई। बीएसई पर aster dm healthcare का शेयर 29 नवंबर को सुबह बढ़त के साथ तीन सौ छत्तीस दशमलव आठ पाँच पर खुला। फिर जल्द ही पिछले बंद भाव से 19% से ज्यादा की तेजी के साथ बावन सप्ताह के उच्च स्तर तीन सौ छियानवे दशमलव आठ शून्य रुपये पर पहुंच गया। अगर शेयर 20% की बढ़त हासिल कर लेता है तो इसमें अपर सर्किट लग जाएगा। शेयर का बावन सप्ताह का निचला स्तर बीएसई पर दो सौ एक दशमलव चार पाँच और एनएसई पर दो सौ एक दशमलव तीन शून्य रुपये है। हेल्थ केयर सेक्टर की company aster dm healthcare के शेयरों में उनतीस नवंबर को उन्नीस प्रतिशत तक की तेजी आई और शेयर बावन सप्ताह के उच्च स्तर को छू गया। दरअसल कंपनी ने अपना मिडिल ईस्ट या जीसीसी कारोबार अल्फा जीसीसी होल्डिंग्स एलटीडी को बेचने का फैसला किया है। शेयर बाजारों को दी गई सूचना में कंपनी ने कहा है कि यह बिक्री एक दशमलव शून्य शून्य एक अरब डॉलर में होगी। इसके बाद बीएसई पर aster dm healthcare का शेयर उनतीस नवंबर को सुबह बढ़त के साथ तीन सौ छत्तीस दशमलव आठ पाँच पर खुला। फिर जल्द ही पिछले बंद भाव से उन्नीस प्रतिशत से ज्यादा की तेजी के साथ बावन सप्ताह के उच्च स्तर तीन सौ छियानवे दशमलव आठ शून्य रुपये पर पहुंच गया। एनएसई पर शेयर तीन सौ चौंतीस दशमलव तीन शून्य रुपये पर खुला और जल्द ही बावन सप्ताह के उच्च स्तर तीन सौ छियानवे रुपये को छू गया। aster dm healthcare के शेयर का बावन सप्ताह का निचला स्तर बीएसई पर दो सौ एक दशमलव चार पाँच और एनएसई पर दो सौ एक दशमलव तीन शून्य रुपये है। अगर शेयर बीस प्रतिशत की बढ़त हासिल कर लेता है तो इसमें अपर सर्किट लग जाएगा। अल्फा जीसीसी होल्डिंग्स का मालिकाना हक किसके पास? अल्फा जीसीसी होल्डिंग्स का मालिकाना हक एस्टर इंडिया के प्रोमोटर्स प्रमोटर समूह के बीच साझा किया जाएगा। लेन देन के पूरा होने पर फंड का प्रबंधन मध्य पूर्व की निजी equity firm Fajr capital advisors पैंतीस पैंसठ के शेयर होल्डिंग रेशियो में करेगी। कैसे होगा आने वाले पैसों का इस्तेमाल? सीएनबीसी टीवी अठारह के साथ बातचीत में aster dm healthcare के मैनेजिंग डायरेक्टर डॉक्टर आजाद मूपेन ने कहा कि कंपनी व्यवसाय बिक्री से हासिल आय का एक बड़ा हिस्सा डिविडेंड में लगाएगी, जबकि इसका कुछ हिस्सा ग्रोथ कैपिटल के रूप में इस्तेमाल किया जाएगा।